आज हम बनाएंगे rai ki bhurji, जो बनने में बहुत ही आसान है और ये सीजनल सब्जी होने के कारण हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। टेस्टी तो ये इतनी बनती है कि आप दो की जगह चार रोटियां खा जाएंगे। तो मैंने आज अपने किचन गार्डन से राई हार्वेस्ट कर ली थी। राई को ग्रो करना बहुत ही आसान है। जो अपने किचन में राई सीड होते हैं उन्हीं को मैंने अपने लहसुन की क्यारी में लगा दिया था और ये बहुत ही अच्छे से ग्रो हो रही है। बाद में जब ये पक जाएगी तो इससे हमें सीड भी प्राप्त हो जाएंगे। मैंने इसको हार्वेस्ट कर लिया था। हार्वेस्ट करने के बाद में मैंने इसे तीन चार बार पानी से अच्छे से वॉश कर लिया ताकि इसकी सारी मिट्टी निकल जाए। फिर बारीक बारीक कट कर लिया। हमें इसे मोटा नहीं कट करना है। बारीक कट करने से ये ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। इसके जो मोटे डंठल हैं वो नहीं आते हैं। फिर इसे हमने अच्छे से उबाल लिया था पानी डालकर। पानी हमने कम ही डाला है क्योंकि इसमें खुद में भी बहुत ज़्यादा पानी होता है। फिर उबाल लिया था मैंने इसको। उबालने के बाद में हमने सरसों के तेल में साबुत धनिया, राई और जीरा डाल दिया था। उसको अच्छे से भुनने के बाद में हम इसमें दो मीडियम साइज़ के कटे हुए प्याज डाल देंगे और दो मिर्च डाल देंगे। जब वे अच्छे से ब्राउन हो जाएं तो बहुत सारा हमने लहसुन डाल दिया था। लहसुन से ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन जाती है। जब लहसुन अच्छे से ब्राउन हो गए थे तो फिर हमने इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर डाल दिए थे और इसे अच्छे से गला लेंगे। जब ये अच्छे से गल जाएं टमाटर तो हम इसमें मसाले डाल देंगे, हल्दी, लाल मिर्च, नमक और धनिया पाउडर। इस प्रकार से हमारी ग्रेवी बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। और जो हमने राई उबाली थी उसका सारी सारा पानी हमने अपने हाथों से निचोड़ दिया था और उसकी बना ली थी। और इस प्रकार से हमने राई को निचोड़ कर इसमें डाल दिया था। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारी सब्जी बिल्कुल बनकर तैयार है। जिस प्रकार से हम मूली की सब्ज़ी बनाते हैं ना उबाल के, वैसे ही आप बिना उबाले भी बना सकते हैं। बहुत सारे लोग बिना उबाले भी बनाते हैं, लेकिन मुझे इसी प्रकार से अच्छी लगती है। अब आप देख सकते हैं कि कितनी स्वादिष्ट सब्ज़ी बनकर तैयार है। बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। आप इसे रोटी, पराठा किसी चीज़ के साथ भी खा सकते हैं और बाजरे की रोटी के साथ ये बहुत अच्छी लगती है। और उसके साथ यदि रायता और छाछ दही हो तो कहना ही क्या। तो इस प्रकार से आप भी ट्राई कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका एक लाइक हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। Thank you.